12th स्टैंडर्ड स्टूडेंट, आप सभी को मैंने बोल के रखा था कि आपके कॉलेजेस में जितने यूनिट टेस्ट हो, जितने semester exam हो, जो, जो भी एग्जाम हो, उसको बहुत सीरियस होके देना, क्योंकि देखो क्या होता है, हाँ वहां के मार्क्स डायरेक्ट ऐड तो नहीं किए जाते, पर इनडायरेक्टली जरूर ऐड होता है। अब बोलेगा सर इनडायरेक्टली क्या होता है? देखो जो भी आपके ओरल होंगे, जो भी प्रैक्टिकल होंगे, इसमें आप जिस तरह से स्कोर करते हुए दिखाई दोगे, आपको मार्क्स भी उसी तरह से उसमें मिलता हुआ दिखाई देगा। इसीलिए इसमें अपना जलवा बरकरार रखना, इसमें जलवा बरकरार रखोगे तो टीचर अगर मार्क्स कम करना भी चाहेगी ना वहां जाके उस, उस प्रैक्टिकल में और ओरल में, तो भी नहीं कर पाएगी, क्योंकि आपके semester exam में, आपके यूनिट टेस्ट में बहुत अच्छा स्कोर था। मैं आउट ऑफ लाने की भी बात नहीं कर रहा हूं, फिर भी इतने मार्क्स लाओ जिससे आप भी खुश रहो और टीचर भी थोड़ी खुश रहे। इसलिए गाइस मैं आप सभी को जो semester exam आप सभी का होगा दिवाली से पहले, उसके paper pattern के बारे में चीजें बताने जा रहा हूं, तो इसको पूरी तरह से सुनना और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना, और मैं यही उम्मीद करूंगा ज्यादा से ज्यादा मार्क्स निकालना। और अपने इस चैनल पे ए टू जेड सभी लेक्चर्स वीडियोस आ रहे हैं, जाके प्लेलिस्ट चेक करो। इवन CHEMISTRY का, मैथ का हमारे दूसरे चैनल पे आ रहा है जिसका नाम Pradeep Giri 11 12th academy, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब दोनों कर दो। और गाइस इंस्टाग्राम पे अपना सपोर्ट दिखा सकते हो, क्योंकि वहां मैंने एक चैलेंज एक्सेप्ट किया है, जाके भाई वहां भी अपना प्यार बरसाओ। तो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात कि अगर मैं टर्मिनल एग्जाम की बात करूं, मतलब semester exam की बात करूं, तो ये जो एग्जाम होता है टोटल 50 मार्क्स का होता है, और यहां दिए जाते हैं टोटल 2.5 घंटे बच्चों को। और इस 2.5 घंटे के अंदर टोटल हमें 4 सेक्शन जो होते हैं, हमें 4 सेक्शन, हाँ दिखाई दे रहा है, हाँ दिखाई दे रहा है, टोटल 4 सेक्शन हमें क्या करते हैं कवर करना रहता है। Section A, section B, section C and section D. Section A की मैं बात करूं तो टोटल ये हमें 14 मार्क्स सेक्शन ए ही दे देता है, और 14 मार्क्स में पहला एमसीक्यू होता है, दूसरा वेरी शॉर्ट आंसर होता है। अब सेक्शन बी की अगर मैं बात करूं, टोटल 12 क्वेश्चंस होते हैं, और 12 में से हमें बस 8 क्वेश्चन करना रहता है, जो हर, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, तो हमें टोटल मिल जाएंगे 16 मार्क्स। सेक्शन सी की अगर मैं बात करूं तो टोटल गाइस यहाँ 6 क्वेश्चंस होते हैं, 6 में से हमें 4 क्वेश्चन करने रहते हैं और हर क्वेश्चन 3 मार्क्स का होता है। अब सेक्शन डी की अगर मैं बात करूं तो हर क्वेश्चन टोटल 4 क्वेश्चन दिए रहेंगे और 4 में से दोस्तों अपने को करना पड़ेगा कोई भी 2 क्वेश्चन और हर क्वेश्चन 4 मार्क्स के होंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस की आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। देखो जो भी चैप्टर आपका हो चुका है उन सभी चैप्टर को क्या करो, उन चैप्टर को आपने कंप्लीट कर लिया, अरे भाई अपने चैनल पे जाके फटाफट कंप्लीट करो, सब कुछ है, बहुत प्यार से पढ़ा है, बहुत अच्छे से पढ़ा है। जैसे ही आपका वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, सब चीजें क्लियर हो जाती है, इसके बाद उत्तम का बुक निकालो, उसमें देखो यार 2 मार्क्स का क्वेश्चन कौन सा है, 3 मार्क्स का क्वेश्चन कौन सा है, 4 मार्क्स को भी 2 2 में डिवाइड किया, तो पहले 3 मार्क्स का क्वेश्चन करो, 3 एंड 2 का। देखो 3 एंड 2 का करोगे ना तो भी बहुत सारी चीजें आपकी हो जाएगी। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।